Hello friends, this is Rakesh Kapoor and you are watching Judicial Competition Times live sessions. So आज हम लोग बात करने वाले हैं Criminal Procedure Code यानी कि CrPC के बारे में। ये एक ऐसा टॉपिक है जुडिशरी के सभी स्टेट्स के एग्जामिनेशंस में ये आता है। एग्जामिनेशन कोई भी हो, किसी भी स्टेट्स का हो, अगर वो एग्जामिनेशन जुडिशरी का है तो CrpC वहाँ पर लगभग आता ही आता है। इसके बारे में आपको डिटेल नॉलेज होना ज़रूरी है। जिस तरह से CrpC काफ़ी ज़्यादा एक बैकबोन की तरह से जुडिशरी में काम करता है, उसी तरह से Criminal Procedure Code भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। ये आपको हेल्प करता है जजमेंट राइटिंग में, कोर्ट में फॉलो होने वाले जितने भी क्रिमिनल मैटर्स हैं उनमें CrpC का यूज़ होता है। हाँ, अगर अदरवाइज़ कोई स्पेशल एक्ट मेंशन किया गया है तो वहाँ पर हम उसको देख लेंगे, अदरवाइज़ हम CrpC को ही इन्वोक करते हैं। तो CrpC को डिटेल में चैप्टर वाइज तो हम लोग स्टडी करेंगे ही वन बाय वन, लेकिन सबसे पहले आज के पहले लेक्चर में हम लोग इंट्रोडक्टरी पार्ट को देख लेते हैं। हाँ, एक चीज़ मैं आपको ज़रूर एडवाइस करना चाहूँगा कि आप जो भी मटेरियल पढ़ते हैं वो बिल्कुल एक्यूरेट और सटीक होना चाहिए। जल्दबाजी में कि मैंने आधे घंटे में CrpC कंप्लीट कर लिया, मैंने एक घंटे में CrpC कंप्लीट कर लिया, और इस तरह के वीडियोस को आप नेट पर सर्च करते हैं तो ऐसा मत कीजिए। लर्निंग प्रोसेस स्लो ज़रूर होता है, लेकिन एक बार जब आपकी जो फाउंडेशन बन गई तो वो पूरी ज़िंदगी आपके काम आएगी, सिर्फ सिलेक्शन के लिए नहीं। जब आप जुडिशल मजिस्ट्रेट बन जाएंगे तब भी वो इन्फॉर्मेशन जो आपने इस तैयारी के दौरान गैदर की है वो आपको होल लाइफ आपको काम आने वाली है, आपको प्रैक्टिस में काम आने वाली है, आप चीज़ों को लॉजिकली सीख पाओगे। तो सिर्फ पर्टिकुलर टाइप के क्वेश्चंस को रट्टा लगाना और वो सब करना, ये सब आप मत करो। ये तो आप एलएलबी में बहुत कुछ कर चुके हो पहले, इसलिए आप इस तरह की चीज़ों से मिसगाइड मत हो। बिल्कुल जहाँ से आपको रिलायबल इंफॉर्मेशन मिल रही है आप उन्हीं चीज़ों को फॉलो, फॉलो करो, अदरवाइज फ्यूचर में आप कहीं ना कहीं सिलेक्शन में, आपकी सक्सेस में वो सब चीज़ें हिंडरेंस क्रिएट करेंगे। तो चलो ठीक है, आज के लेक्चर के साथ स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए। तो आज मैं बात करने वाला हूँ CrpC के इंट्रोडक्टरी पार्ट के बारे में। इसमें कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स मैंने इंक्लूड किए हैं जो कि एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और पूछे भी जाते हैं। तो चला उनको देख लेते हैं फटाफट क्या-क्या उसमें दिया है और क्या-क्या हमें देखना चाहिए। सबसे पहले बात हम करते हैं कुछ की पॉइंट्स की। कौन-कौन से ऐसे एस्पेक्ट्स हैं CrpC के रिलेशन में हमको ध्यान में रखने चाहिए जब हम किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ते हैं। तो सबसे पहली बात यहाँ पर लिखी है कि ये CrpC ये कब इफेक्टिव हुआ, कौन सी डेट से हुआ। तो इसके लिए डेट है हमारे पास फर्स्ट ऑफ अप्रैल 1974, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर it is already mentioned here, first of April 1974 में it came into effect. दूसरा की पॉइंट है हमारे पास, जो प्रेसिडेंट की इनको एसेंट मिली कब मिली थी, ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जनवरी 1974 को प्रेसिडेंट की एसेंट मिल गई।
अब जहां तक हमारे CrpC का सवाल है, it is applying to the whole of India including the state of Jammu and Kashmir. देखिए, जब से आर्टिकल 370 में अमेंडमेंट हुआ है उसके बाद अब CrpC थ्रू आउट इंडिया सभी स्टेट्स पर अप्लाई होती है। ठीक है, वहाँ पर ऐसा नहीं है कि स्टेट पर लगती है इस पर नहीं लगती, लगभग सभी जगह पर लगती है। लेकिन हमारे पास कुछ ऐसे पोर्शंस हैं इंडिया में, जैसे यूनियन टेरिटरीज, उसके रिलेशन में कुछ स्पेसिफिक है जो कि हमको जानने की ज़रूरत है। इसके रिलेशन में जहाँ तक हमारे CrpC का सवाल है, और CrpC 1973 के बारे में बात कर रहा हूँ मैं, अगर यूटी की बात करें और अंडमान एंड निकोबार के बारे में बात करें, दादरा एंड नागर हवेली के बारे में बात करें, तो उसके लिए हमको CrpC 1974 को रेफर करने का रिक्वायरमेंट है। वहाँ पर हम सिर्फ 1973 को नहीं देखेंगे, हमें वहाँ पर 1974 का रेफरेंस भी लेना होगा। उसकी लाइट में ही हमें मैटर्स को डिसाइड करना है। ठीक है, ये बात ध्यान रखिए, एक बड़ी इंपॉर्टेंट फैक्टर है ये। अब अक्सर क्वेश्चन एग्जामिनेशन में प्री में काफ़ी ज़्यादा पूछते हैं और वो आपसे ये पूछते हैं कि ये जो आपका लॉ है CrpC, ये adjective law है या ये procedure law है या ये substantive law है। तो procedure law के बारे में तो आप लोग जानते ही हो, तो सब लोग कहते हैं कि हाँ ये procedure law है। Substantive law के बारे में लोग कम ही बोलते हैं, ज़्यादातर लोग कहते हैं, किताबों में भी आपने पढ़ा होगा कि ये एक procedure law है। लेकिन बेसिकली ये adjective law है क्या? जब तक हमें ये समझ में नहीं आएगा कि एडजेक्टिव का क्या मतलब है यहाँ पर, हम ये समझ ही नहीं पाएंगे कभी भी कि adjective law ये है या नहीं। उसके लिए हमें ये समझना पड़ेगा ना कि adjective law होते कौन से हैं। तो इसके रिलेशन में adjective law का मतलब है कोई भी ऐसा portion of law that deal with the rule of procedure, कोई भी ऐसा पोर्शन ऑफ लॉ जो रूल ऑफ प्रोसीजर में डील करता हो, जो कि एविडेंस को, प्लीडिंग को और प्रैक्टिस के साथ उनको गवर्न करता हो। मैं दोबारा से रिपीट कर रहा हूं, कोई भी ऐसा procedure law जो एविडेंस, प्लीडिंग और प्रैक्टिस के साथ भी डील करता हो for the purpose of determining any proceedings before it, तो वहां पर उस लॉ को हम एक adjective law बोलते हैं। ठीक हो गई बात। तो क्या मेरा लॉ procedure law है? हाँ, ऑफ कोर्स, प्रोसीजर्स के बारे में तो लेट डाउन करता ही है। क्या हम एविडेंस को लीड करने के लिए जब हम एविडेंस एक्ट को कवर करते हैं, क्या उसको हम CrpC के साथ एडमिट करते हैं? हाँ करते हैं, बिल्कुल करते हैं। इसीलिए ये एक adjective law भी है। लेकिन क्या ये पूरी तरह से एडजेक्टिव है? नहीं, ये पूरी तरह से एडजेक्टिव नहीं है, ये पार्शियली एडजेक्टिव है और पार्शियली सब्सटैंटिव है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं CrpC की बैकग्राउंड के बारे में कि हमारे पास क्या ऐसा मटेरियल है जो कि CrpC की बैकग्राउंड के बारे में बात करता है और हमें वो जानना चाहिए। देखिए, हम लोग जानते हैं हमारा इंडिया जो है वो डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स से मिलकर बना था और सभी स्टेट्स अलग अलग रूलर्स के द्वारा रूल्ड आउट किए गए थे। उसके बाद इन्वेडर्स आए in the form of Muslim rulers. उन्होंने इन सभी स्टेट्स को, मैक्सिमम प्लेसेस को अनेक्स कर लिया और अपने खुद के रूल और कानून वहां पर इन्वोक कर दिए। लेटर ऑन फिर ब्रिटिशर्स आए। ब्रिटिशर्स ने देखा अरे यहाँ पर कोई स्पेसिफिक यूनिफॉर्म लॉ तो है नहीं, तो फिर हम इनको रेगुलेट कैसे करें इंडिया को? क्रिमिनल मैटर्स को रेगुलेट करने के लिए हमारे पास कुछ यूनिफॉर्म कोड नहीं है। तो उन्होंने क्या किया, एक एक्ट पास किया, रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773, और इसके तहत इंडिया में एक सुप्रीम कोर्ट का गठन किया गया, एस्टैब्लिश की गई इन कैलकाटा। अब उसके बाद क्या हुआ कि अब ब्रिटिश ब्रिटिशर्स ने जो सुप्रीम कोर्ट एस्टैब्लिश किया था, अब ये सुप्रीम कोर्ट कौन से लॉ को अप्लाई करे? देखिए, उस समय पर वो जो भी लॉ ब्रिटेन में चल रहा था, जो ब्रिटिश procedure law था, उसी को ही इंडिया में फॉलो करना स्टार्ट कर दिया गया। हमारे पास, मैंने कहा CrpC तो उस समय पर कहीं पर भी उसका जन्म भी नहीं हुआ था, तो उस समय पर जो भी ब्रिटिशर के अपने लॉ थे, जो वहां पर लंदन में जो या ब्रिटेन में अप्लाई कर रहे थे, उसी को उन्होंने इंडिया में अप्लाई करना स्टार्ट कर दिया। फिर क्या हुआ उसके बाद आप लोग जानते हैं 1857 में आज़ादी की लड़ाई के लिए रेबेलियन हुआ। उसके बाद उन्हें लगा कि यार ये तो पूरा चार्ज इंडिया का अपने हाथ में ले लेना चाहिए, ये ईस्ट इंडिया कंपनी बनाकर कब तक चलाएंगे, ये कंपनी के हाथ में बागडोर इंडिया की नहीं दे सकते, इसको क्वीन के हाथ में दे दो। तो पूरा साम्राज्य जो था इंडिया का वो एक क्वीन के द्वारा कंट्रोल किए जाने लगा। फिर उनको लगा कि चलो अब यहाँ पर भी हमें कोई ना कोई ऐसे स्पेसिफिक लॉ को फॉर्मुलेट करना चाहिए, मेंशन करना चाहिए। तो उन्होंने पहली बार 1882 में CrpC का गठन किया और उसमें फिर अमेंडमेंट भी हुआ 1898 में, और later on forty first law commission report जो कि 1973 में बनाई गई, उसके तहत हमारा Criminal Procedure Code, जिसके बारे में हम लोग आजकल स्टडी करते हैं और वेरियस अमेंडमेंट्स के बारे में भी स्टडी करते हैं, तो CrpC 1973 पहली बार इसको फॉर्मुलेट किया गया। अब सवाल ये उठता है कि इस CrpC को बनाया किसने था? देखिए, जहां तक आईपीसी का सवाल है और CrpC का सवाल है, दोनों लॉज को मिस्टर थॉमस बैबिंगटन मैकुले ने फॉर्मुलेट किया था।
according to the Charter Act of 1833, और इसको लॉर्ड कैनिंग के टेन्योर में इंट्रोड्यूस किया गया। आईपीसी को भी और CrpC को, दोनों को लॉर्ड कैनिंग के टेन्योर में इंट्रोड्यूस किया गया था। ठीक है, ये जो भी मैं टर्मिनोलॉजीज यूज कर रहा हूं, जैसे Thomas Babington Macaulay, Lord Canning, date है हमारे पास 1882, then forty first law commission report, ये सारी चीज़ें आप अपने जहन में बिठा लीजिए। प्री की एग्जामिनेशन में आपको अक्सर इनके बेसिस पर कोई कोई ना कोई क्वेश्चंस मिल जाते हैं और आपका सिलेक्शन ना कई बार मैंने ये देखा एक एक नंबर पर रह जाता है। बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं, सर सर मेरा वन मार्क कम रह गया, मेरा वन नंबर मेरा इंटरव्यू में कम रह गया, मेरा सिलेक्शन नहीं हो पाया। तो यहाँ पर एक एक नंबर की इंपॉर्टेंस है, एक एक नंबर की वैल्यू है। तो कॉम्प्रोमाइज मत करो यार, कंपटीशन कथरोट कंपटीशन है। जहां से सही एक्यूरेट इंफॉर्मेशन मिल रही है, मैं ये नहीं कहता किसे फॉलो करो किसका ना करो, जहां से नॉलेज मिल रही है ले लो, लेकिन जहां से सटीक इंफॉर्मेशन मिल रही है उसे जरूर रिटेन करके रखो। और एक चीज मैं यहां पर आप लोगों को बता देना चाहता हूं, जो लोग जुडिशरी की तैयारी कर रहे हैं, देखिए हम लोगों का दिमाग एक एम्प्टी कंप्यूटर की तरह से होता है। Human brain is like a empty computer. जो डाटा मैं यहाँ पर फीड कर दूंगा ना, सही या गलत, आउटपुट वही निकलेगा। तो जो भी किताबें आप पढ़ रहे हैं, जो भी लेक्चर्स आप रेफर कर रहे हैं, आप कम से कम उन लोगों का रेफर कीजिए जो एक्सपीरियंस लोग हैं, जिनको इसके बारे में इन डेप्थ नॉलेज है। क्योंकि अगर एक बार गलत इंफॉर्मेशन आपके ब्रेन में फीड हो गई तो इसको इरेज करना मुश्किल हो जाएगा, लेटर ऑन इसको डिलीट करना मुश्किल होगा और बार बार आपका दिमाग वही आउटपुट देगा जब तक कि पूरे सॉफ्टवेयर को चेंज ना किया जाए। अब आपने इतना सारा समय अगर एक पर्टिकुलर पर्सन को डिवोट कर दिया और वहां से इंफॉर्मेशन आपको करेक्ट नहीं मिली तो फ्यूचर में आप बहुत सिचुएशन खराब होने वाली है। तो मेक श्योर आप जो भी किताबें रेफर करते हैं वो अच्छी किताबें होनी चाहिए। वैसे तो किताबें सभी अच्छी होती हैं, लेकिन फिर भी उसका इंटरप्रिटेशन जहाँ पे ज़्यादा अच्छा हो उसको रेफर करना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब मेरे पास एक बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि क्या ये जो हमारा CrpC है इसकी नेचर एग्जॉस्टिव है? क्या ये सभी चीज़ों को इंक्लूड कर लेता है? तो इस कॉन्टेक्स्ट में मेरे पास एक साइटेशन है, पॉपुलर मुथैया वर्सेस स्टेट 2006 का मामला है, सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है ये, और पेज नंबर 296 में पब्लिश हुआ है। वो कहते हैं so far as it deal with any point specifically CrPC must be deemed to be exhaustive. कहने का मतलब यह है कि अगर हम किसी स्पेसिफिक पॉइंट के बारे में बात करें, मतलब अगर हमारा कोई भी CrpC में कोई प्रोविजन लिखा है और वो स्पेसिफिक प्रोविजन के बारे में बात कर रहा हूं, तो वहां पर तो मैं इसको ये मानूंगा कि ये एग्जॉस्टिव है, उस पर्पस के लिए मैं इसको एग्जॉस्टिव मानूंगा। And the law must be ascertained by reference to its provisions, और वहां पर मुझे CrpC में जो मेंशन किए गए हैं उन्हीं प्रोविजंस को देखना पड़ेगा। अगर मैं किसी स्पेसिफिक पॉइंट के बारे में बात कर रहा हूं तो वहां पर मैं ये मान लूंगा कि ये एग्जॉस्टिव है और वहां पर मैं CrpC के प्रोविजंस को अप्लाई करूंगा वहां पर। लेकिन where the case arises which demand interferences, लेकिन मान लो कहीं पर इस तरह की सिचुएशन है, कुछ इनकंसिस्टेंसीज हैं, कुछ इंटरफेरेंस हो रहा है, हमारे CrpC में कुछ और है, किसी स्पेशल लॉ में कुछ और है, इंटरफेरेंस क्रिएट हो रहा है। So but where the case arises which demand interferences and it is not within those for which the court specifically provides, और हमारा CrpC वहां पर उसके बारे में कुछ प्रोवाइड नहीं करता, तो वहां पर तो फिर ये लॉ एग्जॉस्टिव नहीं हो सकता ना। इसीलिए हम लोग कई बार ये कहते हैं कि देखिए जनरली तो हम CrpC अप्लाई करेंगे, जनरली हम किसी भी सब्सटैंटिव जो कि पीनल लॉ है उसके प्रोसीडिंग्स के लिए हम CrpC अप्लाई करेंगे, लेकिन अगर कहीं पर कोई स्पेसिफिक प्रोसीजर दिया है उसे कंट्रोल करने के लिए तो फिर हम उस स्पेशल लॉ को देखेंगे। तो इसका क्या मतलब निकलता है? इसका यही मतलब निकलता है कि जनरली हमारा CrpC एग्जॉस्टिव नेचर का है, लेकिन कहीं पर भी कोई इंटरफेरेंस क्रिएट होता है तो वहां पर ये एग्जॉस्टिव नेचर का नहीं है। अब आप सोच रहे होंगे सर आपने तो हमें कंफ्यूजन में डाल दिया, हमारे पास मान लो प्री का कोई क्वेश्चन आता है एग्जामिनेशन में तो हम क्या लिखें, हम उसे एग्जॉस्टिव लिखें कि ना लिखें? अगर मैं जब कभी भी बात करता हूं जनरलिटी की तो जनरली तो आपको यही कहना पड़ेगा कि एग्जॉस्टिव है, क्योंकि उसका एग्जॉस्टिव ना होना ये एक एक्सेप्शन है, ठीक है। तो मैं एक्सेप्शनल साइड पर नहीं जा रहा हूं, क्योंकि एक्सेप्शन लॉ में तो मेरे पास कोई specific law, special law pass होगा उसमें तब कहेंगे ना कि एग्जॉस्टिव नहीं है, क्योंकि हमारे पास ऑलरेडी प्रोविजन एग्जिस्ट कर रहा है तो हम इसे इंप्लीमेंट करेंगे, हम CrpC को क्यों एग्जिस्ट करेंगे, उसे तो हम इंप्लीमेंट नहीं करेंगे। तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है। चलो अभी आगे बढ़ते हैं। सो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हमारे सामने है वो ये है कि बेसिकली जो CrpC बनाया गया है इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, इसे क्यों बनाया गया? तो इसके पीछे जो ऑब्जेक्टिव है उसको समझने के लिए हम एक केस लॉ का मदद ले लेते हैं, Green Empress versus Mona Poona, Bombay high court का मामला है। और इसमें उन्होंने ये कहा the object of CrPC is to provide a machinery for the punishment of offenders against the substantive criminal law. तो कहने का मतलब ये है कि अगर हम किसी भी पर्सन को किसी substantive law के तहत पनिश करेंगे तो उसको पनिश करने के लिए हम कौन-कौन से प्रोसीजर्स को फॉलो करेंगे, तो उस प्रोसीजर्स को फॉलो करने के लिए हमें कोई मशीनरी की ज़रूरत है, कुछ तरीका चाहिए। जैसे मान लो हम किसी को कन्विक्ट करें या उसे एक्विट करें तो क्या पैरामीटर्स है, एफआईआर कैसे लॉन्च होगी, चार्जशीट कैसे आएगी, स्टेटमेंट्स कैसे रिकॉर्ड होंगे विटनेसेस के, चीफ कैसे रिकॉर्ड होगा, क्रॉस कैसे होगा, है ना। फिर उसके अलावा मान लीजिए आप अपील्स हैं, अपील कैसे जाएंगी, फाइनल आर्गूमेंट कैसे होंगे, 313 के स्टेटमेंट कैसे रिकॉर्ड होंगे, रिवीजन कैसे होगा, रिव्यू कैसे होगा, रेफरेंस कैसे होगा, अगर कोई रेफरेंस रिव्यू या रिवीजन या अपील कोई लाई करती है तो किस तरह से होगा। तो इन सभी के रिलेशन में we need to have some machinery so that we can adjudicate the matter and if is liable to be convicted तो कन्विक्ट कर सकते हैं, लायबल टू बी एक्विटेड तो एक्विट कर सकते हैं। तो उनको एक मशीनरी की रिक्वायरमेंट थी, तो इसीलिए इस CrpC को बनाया गया।
ठीक है। So that is all relation to this. Hope you would have enjoyed the video. Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।